Hello everyone, welcome back to my channel series talks तो दोस्तो आशा करता हूँ कि आप सब अच्छे होंगे दोस्तो आज तक हमारे पास consistently ये request आ रहे थे कि हम The Vampire Diaries, The Originals और Legacies तीनों ही सीरीसों को review करें दोस्तो अभी तक हमने The Vampire Diaries और The Originals को review कर दिया है जिनके वीडियो का link आपको description पर मिल जाएगा तो दोस्तो आज की वीडियो में मैं आपको Legacies के उपर एक बहुत एक quick और अपने एक complete और honest review बताने वाला हूँ सीरीस को लेकर जिसके सिफ 2 seasons है फिलाल Amazon Prime पर तो दोस्तो आप इस वीडियो को एंटर जरूर देखिएगा लेकिन वीडियो को शुरुआत करने से पहला अगर आपने अभी तक हमारा चनल को subscribe नहीं किया है तो दोस्तो प्लीज फटा फट से जाकर इसे subscribe कर देजे और bell icon को दबाना मत भूलिएगा दोस्तो लेगेसी से एक American fantasy drama television series है जो कि The Originals और The Vampire Diaries के heroes और villains के love और उनके family के legacy को carry करते वह में बताता है दोस्तो ये drama television series हमें आने वाले next generation के supernatural beings के बारे में बताता है ये शब की शुरुवात होती है The Selvator Boarding School में जो की एलरिक सॉल्समें खोलता है सुपरनेशनल बच्चों को train करने के लिए The Vampire Diaries के end में साथी दोस्तो इस शो की main character रहती है Hope Michelson जो की हमें The Originals के season 5 में दिखाए देती है दोस्तो Legacies के फिलाल सी दो ही season है और हर season में आपको करीब 16 episode मिलने वाले है जिसकी लंबाई करीब 40 to 42 minutes की होने वाली है दोस्तो एक बहुत बनी खुशकवरी बताओ तो इस शो का तो तीसरा season है वो बहुत ही जल्दी officially January 21 2021 में प्रीमियर करने वाला है दोस्तो Legacies आपको Amazon Prime पर मिल जाएगा सारे Michelson's खांदान की खतम हो जाने पर Hope Michelson, Eleric Saltzman की school में आ जाती है जहाँ पर अल्रेडी Eleric की दो twins बेटिया भी रहती है जो है Lizzie Saltzman और Josie Saltzman जो की हमें अल्रेडी The Vampire Diaries series में दिखती है और ये दोनों भी इस series के बहुत ही साधा important characters है Hope Michelson, Eleric Saltzman, Josie Saltzman और Lizzie Saltzman के अलावा और भी बहुत सारी important characters आपको इस show में नजर आने वाला है जो है Landon, Kirby, Milton, Raphael और Caleb तो दोस्तों इस show में ये सभी मिलकर नहीं नहीं सुपरनैचरल बिंग से लड़ते हैं और अपने स्कूल को प्रोटेक करते हैं इन सभी चुजो से तो दोस्तों Legacies के दोनों ही season बहुत ज़्यादा शांदार है और अगर आपने The Vampire Diaries और The Originals को देख लिया है और आप इसे बहुत ज़्यादा अच्छे से समझने वाले हैं तो दोस्तों अभी तक आपको ये मालूम चल गया होगा कि इस शो की directing और इसकी story बिलकुल The Vampire Diaries और The Originals की standard वाली है और आपको इससे जरूर देखना चाहिए दोस्तों जैसा कि मैंने आपको अल्रीडी बता दिया है कि The Vampire Diaries और The Originals अगर आपने देख लिया है तो ये शो आपके लिए देखना बहुत जरूरी है क्योंकि आप इसे बहुत अच्छे से समझ पाएंगे दोस्तों इस शो में आपको भरपूर action और teenage drama भी मिलने वाला है जो कि शो में और चार चान लगा देता है दोस्तों इसी के साथ मैं आशा करता हूँ आपके लिए ये review helpful रहा होगा अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो आप इसे like और share जरूर करना और दोस्तों comment section में मैं लिखकर जरूर बताना कि इन तीनों मैंसा आपका favorite series कौन सा है और दोस्तों अगर आप चाते हैं कि हम आपके लिए कोई और भी series का review करें तो प्लीज बेजी जग हमें comment section में लिखकर जरूर बताईएगा तो दोस्तों इसी के साथ हम जल्दी मिलते अ अगली वीडियो में